सो यस गाइस, तो आज के स्मैकडाउन के मेन इवेंट में हमें Jey Uso का टाइटल मैच देखने को मिलता है, जहां पे Jey Uso का मैच था ऑस्टिन थ्योरी के अगेंस्ट और ये मैच था यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए। एंड हमें काफ़ी अच्छा मौका था Jey Uso के पास चैंपियन बनने का और मुझे कहीं ना कहीं अंदर से ऐसी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही थी कि Jey Uso चैंपियन बन सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ऑस्टिन थ्योरी काफ़ी ज़्यादा ही बोरिंग चैंपियन बन चुके हैं, फैंस उनको चैंपियन नहीं देखना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं अंदर से ऐसा लग रहा था कि Jey Uso जीत सकते हैं, पर मैच में क्या होता है, रेफरी को चोट लग जाती है। Jey Uso ने स्प्लैश लगाया था ऑस्टिन थ्योरी को, पर रेफरी नीचे गिरे होता, कोई काउंट करने वाला था नहीं। एंड हमें प्रिटी डेडली हेल्प करने के लिए आ जाती है ऑस्टिन थ्योरी की, तो Jey Uso की हेल्प करने आते हैं जिमी ऊसो। जिमी ऊसो एक एक सुपर किक ला के साइड तो कर देते हैं प्रिटी डेडली को, पर यहाँ पे सोलो सिकोआ बीच में आकर अटैक करने लग जाते हैं जिमी ऊसो के ऊपर और वो समोन स्पाइक लगाने जा रहे थे जिमी को, पर यहाँ पे Jey Uso ने उनका हाथ पकड़ लिया। एंड यहाँ पे जिमी ऊसो सुपर किक लगाने की कोशिश करते हैं सोलो सिकोआ को, पर सोलो सिकोआ वहाँ से हट जाते हैं और पीछे खड़े रहते हैं Jey Uso, और Jey Uso को सुपर किक लग जाती है। और उसके बाद Jimmy Uso and Solo Sikoa आपस में लड़ते लड़ते रिंग साइड पे चले जाते हैं। एंड इसका फ़ायदा उठा लिया ऑस्टिन थ्योरी ने। ऑस्टिन थ्योरी ने पिन कर दिया Jey Uso को और ऐसे करके ऑस्टिन थ्योरी ने Jey Uso को इस मैच में हरा के अपने यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया। एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा स्टूपिड डिसीजन लगा WWE का। जिमी ऊसो ने बस सुपर किक मारा था Jey Uso को और Jey Uso सुपर किक से पिन हो गए, जो कि ऊसोस का नॉर्मल सा मूव है। मुझे काफ़ी ज़्यादा ही भाई अजीब लगा कि Jey Uso नॉर्मल मूव से हार गए ऑस्टिन थ्योरी से। कम से कम ऐसा तो करना चाहिए था WWE को कि ऑस्टिन थ्योरी पहले फिनिशर लगाए थे, उसके बाद Jey Uso को पिन करते। भाई मुझे कहीं से भी सही डिसीजन नहीं लगा, कोई सेंस ही नहीं बनाता था ये। एंड आपको ये मैच कैसा लगा कमेंट करके बता देना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please don't forget to like this video and subscribe our channel. Thanks for watching this video.